आपके लाइफ कितना में बुरा टर्न क्यों ना ले फिर भी छोटी-छोटी चीज़ों में खुशी ढूड़ना ये बहुत ही इंपोर्टेंट है इस ब्यूटिफुल मैसेज के साथ आज की मुवी आती है Christmas in August 1998 की Korean मुवी आज में आपको explain करने वाला हो ये की love story है तो जल्दी से शुरू करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमारा main character वान हमें उठता हुआ दिखता है आज का चोई दिन है इसके लिए हार्ट होने वाला है इसे hospital में जाना होता है जब वह वहाँ पोचता है तो आएक चोटी से लड़की खेल रही होती है इसे खेलता देख वह हसने लगता है और उस चोटी से लड़की खुब हासाता है इसका आज diagnosis हुआ है पर ये कुछ अच्छा नहीं है वान फिर directly अपने school में आ जाता है जब वह चोटा था तब जिस तरह से खेलता था उसी तरह से सब चीज़े ट्राय करकर देखता है फिर वह ground पर बैठता है सब बच्चे जो खेल रहे होते हैं इन्हें observe करता है यह हमें कहता है कि जब मैं छोटा था तब मैं ऐसे ground के बाहर बैठता था और सब को देखता था यह कैसे खेल रहे है यह हमें सामें देखता रहता था वान कहता है कि आज मुझे realization हुआ है जैसे मेरी मदर गुजर चुकी है उसी तरह से मैं मेरा प्रदर मेरी सिस्टर हम सब इस दुनिया से चले जाने वाले हैं वान फिर अपने शॉप में आ जाता है यह फोटोग्राफी करता है और अगो जहरा उस्वेगरा का भी काम कर देता है यहां एक लड़की आती है वो उसके फोटो देखकर बोलती है यह कुछ अच्छे नहीं आया है वान खहता है कि कोई बात नहीं हम फिर से निकाल लेंगे वान के फोटोग्राफ्स अच्छी लगे तो कितने भी बार निकालने के लिए वो ready होता है इस लड़की को बिठाता है अच्छी तरीके से पोस करने के लिए बोलता है अपना जो काम हता है यह बहुत ही खुशी से वो करता है वान को फिर अपने फ्रेंड का कॉल आता है फ्रेंड के फादर जो होते है वो मर चुके होते है फ्रेंड को help चाहिए तो इसलिए वोन वहाता है यह जब सब हो जाता है तो अकेला वो जाड के नीचे बेटता है वो यहाँ सोचने लग जाता है उसे अब बहुत ही बुरा लग रहा है जो वो ऑस्पिटल में गया था तो उसे मालूम था कि उसका डाइगनोसिस बहुत ही बुरा होने वाला है इसे बास बहुत ही कम दिन अब बचे है वोन अपने फ्रेंड के फादर का मेमोरेल देखकर बहुत ही डिस्टब हो जाता है इसके बाद वो ठक कर अपने स्टूडियो में आ जाता है वोन स्टूडियो में घुसी रहा होता है तो भी वहाँ एक लटकी आ जाती है इसे बहुत ही अजंडली अपने फोटोस के कौपी बनाने होती है वोन उसे कहता है कि थोटी देर बाद आओ अब वो कुछ भी काम नहीं करना जाता यह जित से अंदर आ जाती है और जो फोटो उसे कौपी करने है यह सब उसे दे देती है वोन फिर एक ज़रा गोली लेता है और अपने काम को लग जाता है थोड़ा फ्रेज होने के बाद वो इस लटकी के पास आता है यह जो लटकी है यह हमारा मेन क्यारेक्टर है इसका नाम रीम है रीम के लिए वोन एक आइसक्रीम लेकर आता है यह उसे देता है वो उसे अप्लोजाइस करता है उसे कहता है कि मॉर्निंग मेरी ज़रा हाट थी यह लटकी उसे पुछती है कि क्या इनलाजमेंट हो चुकी है वो कहता है कि थोटा सा वक्त लगेगा यह दोनों फिर आइसक्रीम खाते है नेक्स्टमें वोन का घर दिखाया गया है वोन अपने फादर के साथ रेता है यह दोनों बहुत ही अच्छे कुक होते है इनकी मदर नहीं है तो वैसे भी इनहीं कुक करना पड़ता है बारिश का मोसम अब शुरू हो चुका है ने इस दिन वोन जब पेट्रोल भार रहा होता है तो उसे फिर से रिम दिखती है वो उसे वहाँ good morning करता है जो वो अपने studio में होता है तो कुछ बच्चे उसे घेरे हुए होते है उन्हेंने उसे roll लाकर दिया होता है और यह in large करने वाले होते है यह सब उनकी school की लेड़कियों की photos होती है यह बहुत ही चोटे चोटे बच्चे होते है और यह जगट रहे होते है यह तुमारी girlfriend कौन सी है मेरी girlfriend कौन सी है यह बहुत ही cute one को लगता है जब यह चोटे रटके बाहर आते है तो एक दुसरे को मानने लग जाते है इनकी fight one stop करता है यह जब सब हो रहा होता है तो रिम भी वहाँ आ जाती है यह भी यह देखकर बहुत ही हसती है रिम को स्टूडियो में और ज़रा काम होता है वह उन स्टूडियो से अपने घर जा रहा होता है तब ही रस्ते में उसे उसकी ex girlfriend दिखती है वो गाड़ी रोकता है और उसे पुछता है तुम कब वापस आई वो अभी अभी वापस आई हुए होती है वो से कहता है कि तुम थोड़ी भी नहीं बतली यह भी कहती है कि तुम भी ज़रा भी नहीं बतले बहुत ही awkward यह conversation हो रही होती है तो यह कहती है कि हम फिर से मिलेंगे जब रात होती है तो वोन अपनी sister से मिलने आता है यह दोनों watermelon खा रहे होते है ति भी उसकी sister उसे पुछती है तुमारी ex-girlfriend टाउन में वापस आचुकी है क्या तुम उससे मिले है वोन यह subject टाल रहा होता है वो अलग अलग subject लेकर आता है वो कहती है कि तुम अभी भी उससे प्यार करते हो वोन इस पर जाता ध्यान नहीं देता next scene में हमें दिखता है कि रिम जो है यह parking ticket देने वाली police है वोन भी बस से जा रहा होता है तो यह क्या करती है उससे पता चलता है रिम किसी से जगड रही होती है वोन जब अपने studio में पहुचता है थोड़ी देर बाद रिम भी वहा आ जाती है लोगों के साथ जगड कर रिम frustrated होती है और यहाँ आकर उससे कहती है कि मैं यहाँ ज़रा ठक चुकी हूँ मैं यहाँ ज़रा अराम करना चाती हूँ उसे गर में रग रही होती है तो वोन जाकर पंखा भी adjust कर देता है रिम वोन से पुछती है क्या तुम लियो हो? तुमारा जब ऑगस्ट में हो था तो फिर वो कहती है कि मैं लियो के साथ बहुत ही compatible हूँ वोन से उसका age पुछती है वो guess करती है यह 30 के उपर हो है रिम अपने 20s में होती है रिम उसे पुछती है कि अब तक तुमने शादी क्यों नहीं की? वोन उसे हसते होँ कहता है कि उसके दो बच्चे है रिम उस पर वेलियो नहीं करती है और कहती है तुमारे कपड़ों से नहीं लगता कि तुमारे दो बच्चे होंगे यह फिर वोन के पास बेटती है और सो जाती है थोड़ी देर बाद अपने आग खोलती है और उससे पुछती है कि तुम इतने confidently आज मुझसे कैसे बात कर रहे हो वोन उससे कुछ भी नहीं बोलता नेक सिन में वोन अपने फैमिली के साथ डिनर कर रहा है यह हमें दिखता है वोन के फादर ने आज सब कुछ बनाया होता है वोन के फादर ने आज सब कुछ डिनर वगरा बनाया होता है उसकी सिस्टर, उसकी बेटी, उसकी बदर इनला यह सब वहाँ आये होए होते है वोन की सिस्टर खाने की तारीफ करती है वोन के फादर कहते है कि तुमें तो कभी भी अच्छा खाना बनाना नहीं आता वोन और उसके फादर उसे बहुत ही चिडाते है डिनर हो जाने के बाद एक अच्छे से फैमिली फोटो ये लेते है दुसरे दिना में दिखता है कि रिम रस्ते से अकेले जा रही होती है और उसके हाथ में एक बड़ी सी बैग होती है ये बहुत ही हेवी होती है वोन उसको पास करता है और आके चला जाता है रिम को लगता है कि चला जा चुका है पर यूटन लेकर उसकी help करने के लिए आ जाता है उससे पीछे बेटाता है और उससे जहाँ जाना है वहाँ छोड़ देने वाला होता है बाइक ज़रा fast चलाता है जिससे रीम उसे पगड़ ले वो और उससे बुछता है या तुम्हारा कोई boyfriend है वो और उससे बुछता है क्यों नहीं है वो कहती है कि मुझे कोई interesting मिला ही नहीं है वो और उससे कहता है कि मैं sure हो कोई ना कोई तो interesting तो भी मिली जाएगा वो और फिर अपने shop में आ जाता है तो उसके ex-girlfriend वहाँ आती है इसकी ex-girlfriend का जो पती है यह बहुत ही abusing है और बहुत जादा drink भी करता है उसकी sister ने यह सब उससे बताया था अब इसके पास आई है तो उसे अंदर बिठाता है अपनी जो 20 साल पुरानी यादे होती है वो फिर से ताजा करने ही कोशिश करता है वान जो था वो अपनी ex-girlfriend की जो डायरी थी वो चुरा लेता था और वो पढ़ लेता था इन दोनों में बहुत ही fight हो जाते थी यह moment याद करकर यह दोनों smile करते है वान उससे कहता है कि अब तुम्हारे दो बच्चे है उसके ex-girlfriend उससे कहती है कि तुमने अब तक शादी क्यों नहीं की वान कहता है कि मैं तुम्हारा वेट कर रहा था यह वो मजाक में कहरा होता है पर यह थोड़ा सा सही भी होता है इस ex-girlfriend ने सुना है कि वान बिमार है इसलिए उसे देखनी के लिए वो आई है उसी यह पूछती भी है वान कहता है कि इतना जादा कुछ serious नहीं है मैं ठीक हो जाओंगा वान फिर हमें बस में दिखाये गया है वो कहता है कि time के साथ हम बहुत ज़्यादा बजल जाते है हम दोनों में बहुत सारी awkward conversation हुई पर last में मेरे studio में उसका जो photo था उसने मुझे वो निकालने के लिए बोला वो कहता है कि जो भी चीज़े होती है वो time के साथ fade होती जाती है प्यार का भी ऐसा ही होगा ऐसा उसे लगता है निक्स दिन वो studio में होता है तो रिम फिर से काम लेकर आती है वोन उसके लिए बड़ा सा ice cream का pack लेकर आता है रिम में वोन के साथ share करती है वोन जब ये खाता है तो उससे कहती है ये बहुत ही अच्छा मोमेंट ये शेयर करती है निक्स दिन हमें दिखता है कि रिम जिसी भी रिस्टोरण में जाती है वहाँ के सब कस्टमर सुहाज चले जाती है क्योंकि ये पार्किंग डिकेट उन्हें देश सकती है तो इसलिए रिम को अब कोई भी रिस्टोरण सर्व नहीं करता क्योंकि उतने टाइम तक उनका बिजनेस से नहीं होता रिम फिर अपने फ्रेंड के साथ बाहरी पास से लेकर खाती है वोन भी रस्ते से जा रहा होता है और उसे देख लेता है वो टरन लेकर इसके पास आ जाता है वोन ने बहुत सारी ग्रोसरी जगरा लाई हुए होती है रिम भी उसके पास आती है इसके बारे में उसे पुछती है वोन कुक कर सकता है ये देखकर उसे बहुत खुशी होती है रिम की फ्रेंड वान को सही तरीके से देखने के लिए उसकी स्टूडियो में काम लेकर आती है रिम धक कर गाड़ी में सोच चुकी होती है इस रात अपने फ्रेंड के पास वान आता है उसका जो फ्रेंड होता है ये कराटे इंस्टरक्टर होता है ये दोनों फिर पार्टी करने के लिए होटेल में आते हैं या बहुत सारी दारों बगरा पीते हैं वो जो अपनी जवायनी और बच्पन के मुमेंट है वो सब शेयर करते हैं वान कहता है ये कैसे तुमने बुचर की डॉटर को डेट किया था ये सुनकर वो दोनों हसने रख जाते हैं रात में बहुत ही पी लेते हैं फिर भी वो उनको अभी भी ड्रंक होना होता है वो उन स्टीट पर लड़कडा आते हुए जाता है अपने फ्रेंड को मना ही लेता है कि उसे और ज़दा पीनी चाहिए नेक्सिन में हमें डारेक्ली पुली स्टेशन में दिखाए गए है बहुत ही जादा ड्रिंक करकर इसने फाइट ले ली थी जब पुली स्टेशन में होते हैं तो आवाजे उससे लिए बहुत ही जादा हो जाती है ये सब को चुप रहने के लिए बोलता है यह अपना control वो lose कर देता है जिस तरह से वो life का control lose कर रहा है पर इसके लिए कुछ जादा वो करने ही सकता पर अब वो यहाँ चिला कर अपना जो गुशा है यह सब कुछ निकाल लेता है दूसरे दिन सुबह में उसका फरेंड से call करता है उसने जो सब किया था यह सब उसे सुनाता है वोन को कुछ भी याद नहीं होता रेम फिर से वोन के studio में आती है आज उसे उसकी तस्विर लेनी होती है वोन उसकी तस्विर लेता है और फिर यह दोनों बात करने लग जाते है एक दूसरी की life के बारे में पुछते है वोन पुछता है कि तुम्हारा job तुम्हें कैसा लगता है वो कहती ही कि ठीक है जॉब तो जॉब ही होता है वोन के job के बारे में वो पुछती है पर इसमें जादा वो थौट नहीं देता रीम का आज पेचे काया हुआ होता है तो वोन उसे पुछता है कि क्या तुम आज मुझे ट्रीट दोगी तो वो भी इसके लिए मान जाती है थोड़ी देर बाद वोन का जो स्टूडी होता है यहाँ एक बड़ी स्फैमिली आती है एक फैमिली फोटो इनको निकालनी होती है यहाँ एक बुड़ी आरद होती है इसका जो स्टूड होता है वो कहता है कि आज तुमारे एक फोटो निकालनी है यह ओल लेडी थोड़े साल में मर जाएंगी इसकी जो फ्रेम होगी इसके लिए फोटो जाहिए इसलिए ये फोटो निकालती है ओल्ड डेडी को ये फोटो नहीं निकालना होता पर उसका सन उसे फोर्स करता है नेकसिन में हम दिखता है कि वान एक जगा फर फसा हुआ होता है और बहुत सारी बारिश आरे होती है रिम भी वहाँ से गुजर रही होती है तो वो उसके पास आती है वान केता है क्या हम ये अम्बरेला शेर कर सकते है वो एक्षारत रखती है अगर तुम ड्रिंक बाई करोगे तो मैं जरूर ये शेर करोंगी वान भी इसके लिए मान जाता है और वो आज रात साथ साथे साथ बजे उसके पास आने वाली होती है ये एक के अम्बरेला शेर करते है रिम को जरा रेन लग रही होती है तो अपने पास उसे खिच लेता है उसे वो बारिश नहीं लगने देता जब रात होती है तो और भी बारिश आ रही होती है और One Rim का है अंतिजार कर रहा होते हैं थोड़ी दिर बाद जो Old Lady की फोटो उसने ली थी वो भाहा जाती है यह Old Lady अब सजदज कर जरा आई है यह One से कहती है कि तुमने मेरा फोटो लिया था वो उसे अच्छा नहीं लगा था यह उसके फ्रेम के लिए होगा तो उसे बहुत ही अच्छा इस फोटो में लगना है यह Old Lady उसे पुछती है कि क्या तुम मेरी और एक फोटो लोगी है One कहता है कि क्यों नहीं जरूर लूंगा यह कहती है कि मेरे पास पैसे नहीं है One इसे कहता है कि मैं कोई भी पैसे नहीं लेने वाला One इस Old Lady के बहुत ही ब्यूटिफूल फोटो निकलता है रात हो जाती है पर फिर भी रीम नहीं आती One फिर घर आता है बहुत बिजली कड़कड़ा रही हुती है वो बहुत ही डर चुका होता है अमने फादर के पास आकर हो सो जाता है नेक्स दे स्टूडियो में One होता है तो रीम वहाँ थी है One उसे पुछता है कि कल तुम क्यों नहीं आई थी रीम कहती है कि मेरा मन नहीं था इसलिए वो नहीं आई थी वो जॉब के लिए फिर वहाँ से निकल जाती है यह ज़रा पास आ चुगे थे इसलिए रीम ने ज़रा सा डिस्टंस मेंटेन किया था नेक्स दे में हमें दिखता है One के जो फ्रेंड्स होते है इनकी रियूनियन हो रही होते है बच्पन में यह सब जो गेम खेलते थे यही गेम वो आज फिर से कहलते है जैसा One अपने ज़वानी में महसूस करता था जिस तरह से वो फन करता था वो फिर से उसे एक बार जीना है और यही यह सब हो रहा होता है इस गेम में उसका एक फ्रेंड हार जाता है और उससब पर जीना है लग जाता है मैं जब छोटा था तब भी ऐसा होता है और अब बढ़ा हो चुका हो तो भी ऐसा ही हो रहा है सब इस पर बहुत ही हसने लग जाते है One भी बहुत ही खुश होता है अपने फ्रेंड्स के साथ एक बढ़ा सा गुरूप फोटो लेता है One जब घर पर होता है तो उसके फादर टीवी देख रहे होता है उसे एक डिस लगाने के लिए बोलते है One कहता है कि जो टीवी हैंड्लिंग वेग रहा है वो सब आपको आना चाहिए One जो है जाता दिनों के लिए इस दुनिया में नहीं रहने वाला इसलिए टीवी के हैंड्लिंग वो अपने फादर को सिखा रहा होता है टीवी चलाने के जो इंस्ट्रक्शन होते है यह भी अपने फादर के लिए वो लिखता है जब शाम होती है तो रिम वान के पास आती है उनकी जो उस दिन डेट थी वो नहीं होई थी तो इसलिए आज ये शाम उसके साथ वो स्पेंट करने वाली है ज़िए मेकब वहरा लगा कर आई होई होती है तो वो अन उस पर हसता है यह दोनों फिर जरा रिंग करते है और वो अन उसे पूछता है कि तुम विकेंड्स वहरा क्या करती हो वो कहती है कि मैं जाहत दर सोती हूँ वो वो उन से पूछती है वो उन कहता है मैं कपड़े दूता हूँ आयनिंग करता हूँ यह सब इन दोनों के बोरी इन लाइफ हो एक दूसरे को बताते है रिंफिर कहती है कि मेरी जो फ्रेंड है यह अम्यूजमेंट पार्क में काम करती है यह इन डारेक्ली उसे फिर से डेट पर पूछ रही होती है यह दोनों फिर हमें डारेक्ली अम्यूजमेंट पार्क में दिखाए गए है यह बहुत ही अच्छा सा डेस्पेंट करते है यह दोनों फिर साइस्क्रीम घाते है, दोड़ते है, फुरूट्स घाते है, यह दोनों आज बहुत ही खुश होते है जब यह राद में रस्ते से चल रहे होते है, तो वह उन उसे एक स्टोरी सुनाता है ये स्केरी स्टोरी होती है वो उसे कहता है कि जब मैं आर्मे में था तो मैं और मेरा फ्रेंड एक दिन सो रहे थे मुझे लगा था कि वो मेरे फ्रेंड से आ रही थी पर बात में हमें पता चला कि वहाई एक डेट बोड़ी है उसे लगा था कि जो आदमी मर चुका है ये फार्ट कर रहा था वोन कहता है कि हम दोनों मरने के बाद भी घोश बन जाएंगे ये उसे बहुत ही नैचरल लगता है रात में वोन को बहुत ही तकलिफ होने लग जाती है उसे अब होस्पिटल में एडमीट कर दिया चाता है रिम इस डेट के बाद बहुत ही खुश हो जाती है वो रात में भी वोन की बारे में सोच रही होती है जो वेर स्टोरी वोन ने उसे बताई थी यही स्टोरी अपने फ्रेंड को बता कर बोर करती है नेक्स दिन जब रिम काम पर जाती है तब उसे पता चलता है कि उसका स्टांसपर होने वाला है यह सुनकर उसे बहुत ही बुरा लग रहा होता है यह फिर वोन के शॉप में आती है पर यह शॉप क्लोस्ट होती है यह यहाँ बहुत टाइम तक रुकती है पर यहाँ कोई भी नहीं आता थोड़ी दिनों के लिए वो यहाँ से बाहर जाने वाली होती है तो इसलिए वोन के लिए एक लेटर लिखती है जो यहाँ से गुजर रही होती है तो उसके स्टूडियो में यह लेटर वो डाल देती है दो-तीन दिन गुजर जाते है पर फिर भी ये इह स्टूडियो ओपन ही नहीं होता Quan अभी भी अश्पिटल में होता है ये बहुत सारे लेटर स्टूडियो में डालती है Quan की सिस्टर होस्पिटल में उसके साथ होती है वान जब सोय हुआ हुआ होता है तो सबने में हसने लग जाता है जब वो उठा है तो वान की सिस्टर उसे चिडाती है कि ऐसा का ड्रीम तुमने देख लिया उससे कहती है कि तुम्हारी कोई भी गल्रेंट तुमें देखने के लिए नहीं आयी उसे चिडा रही होती है रीम अपने फ्रेंज के साथ एंजॉई करने के लिए लब में आती है पर यहाँ भी उसे बहुत ही अकेला मैसूस होता है वान उससे मिलने ही रहा तो इससे वो रोने लग जाती है रात में वान के स्टूडियों बहुत जाती है और गुस्य में खिड़की को तोड़ देती है अब थोड़ी दिन गुजर जाते है और वान अपने स्टूडियों में आता है जो खिड़की रीम ने तोड़ दी थी उसने रिपेर कर दी है अपने जो लेटर्स थे वो भी सही से रख कर वो चली गई है वान जब आता है तो उसके लेटर्स पढ़ता है वान को लगता है कि उसे भी रीम के लिए एक लेटर लिखना चाहिए एक लेटर उसे लिखता है उसे ढूड़ने के लिए निकल पढ़ता है वो जहाँ जौब करती थी वहाँ पोच जाता है या उसे पता चल जाता है कि रिम नेक्स जगा कहा काम कर रही है रिम जहा काम करती है वह उसे देखकर वो चला जाता है अपनी स्टूडियो में फिर वो आता है रिम को जो फोटो थी जो उसने ली थी वो देखता है उसके जो allbum से, बजबन से, उसकी जो भी सब फोटो से, ये वो देखता है एक बास सब चीज़ों को याद करता है और हसता है अपने खुत के फ्रेम के लिए, खुत की फोटो हो लेता है अब हमें directly उसकी जो फोटो है, वो फ्रेम ही दिखती है अब Vaughan मर चुका है होता है यह photo देखकर रीम को बहुत अच्छा लगता है रीम को वान ने जो लेटर लिखा था हो में अब बढ़कर सुनाया जाता है इस लेटर में वान लिखा होता है कि मुझे हमेशा लगा था यह जो love की feeling है यह photographs की तरह होगी time के साथ यह fade हो दी पर तुमारे लिए मेरा जो प्यार है यह हमेशा मेरे heart में रहेगा मेरे last moment में हूँ और उससे प्यार करता है इसा उस लेटर में उसने लिखा होता है उससे और thank you और goodbye लिखकर यह लेटर खतम कर देता है रीम फिर हमें इस frame से चली गई है यह दिखता है और सिर्फ वान का photo studio उसकी यादे यह सब बाकी है यह movie यही खतम हो जाती है मूवे में वान का character उससे हमेशा से पता था कि अब वो थोड़े दिन में मरने वाला है इसने कभी भी इसका ज़दा tension ने लिया उसकी जो सब यादे थे उसने फिर से जी थी के friend के साथ उसने फिर से reunion की थी उसकी जो ex girlfriend थी उससे वो heartbroken था पर फिर से rim के पैर में वो पढ़ चुका था जब भी हो rim के साथ होता था तो दिल खोल कर वो हसता था जो भी उसके साथ moment है बहुत यह अच्छी तरह किसे जीता था उसने हमेशा लोगों का care किया और किसी को भी उसने hurt नहीं किया वो और ने movie के first में कह आता कि हम कभी ना कभी तो मीठी जाने वाले हैं हमारा जो time है यह सब का सिमी थे तब तक के लिए हमें smile करते रहना है खुशी के साथ यह life जिनी है एक beautiful message के साथ यह movie end होती है आपको अगर यह video अच्छा लगाओगा तो please इस video को like कर दीजे मैं बहुत सारी movies लेकर आता रहत इसलिए subscribe भी कर दीजे और bell notification icon भी दबा दीजेगा हम फिर से मिलेंगे एक नई movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप आपने आपका ख्याल रखना